हाय फ्रेंड्स हमारी Silna Seekho चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में हम आपको डबल फ्रिल वाली बाजू बनाना सिखाएंगे, जिसके लिए हमने कपड़े लिए हैं। ये हमने पाँच पाँच मीटर की दो पट्टियाँ ली हैं। पट्टी की लंबाई तीस इंच है और चौड़ाई इसकी पाँच इंच है। ये देखिए, इस तरीके से हमने दो डबल पट्टी ली है क्योंकि डबल फ्रिल बनाने वाले हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। सेम इसकी थोड़ी सी कम है, ये छोटी फ्रिल होगी, इसकी पाँच इंच से थोड़ी सी कम है, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ी सी, तो इतना चलेगा। और बाजू की कटिंग हमने बारह इंच पे की है लंबाई में। अब यहाँ से पहले एक बार बाजू इसको पट्टी को फोल्ड कर लेंगे। दोनों पट्टियों को हमें ऐसे करीबन क्वार्टर क्वार्टर इंच के बराबर फोल्ड कर लेना है। ये देखिए, आप पीको भी कर सकती हैं, अगर आपके पास पीको मशीन है तो यहाँ पे आप पीको कर सकती हैं। और ये बाजू बनने के बाद में बहुत अच्छी लगती है। इसे आप ब्लाउज़ के लिए, गाउन के लिए, किसी के लिए भी बना सकती हैं। हमने कुर्ती के लिए बनाई है। तो दूसरी जो हमारी पट्टी है उसके ऊपर भी हम सेम सिलाई लगाएंगे। और बनाना इसे बहुत ही आसान है, हर कोई इसे बना लेगा, बस आप वीडियो को अच्छे से देखिएगा। तो यहाँ से हमने ये बना ली है, देखिए दोनों पे हमने सिलाई लगा ली है। अब हम अपनी बाजू रखेंगे और बाजू को हमने सीधा करके रखा है और पट्टी को बाजू के ऊपर उल्टा करके रखा है। अब हम करीबन यहाँ से करीबन सवा इंच पे सिलाई लगाएंगे जो फिटिंग में दबेगी। और हम यहाँ से प्लेटों को दो दो इंच की डालेंगे क्योंकि हमारी पट्टी की जो लंबाई है वो तीस इंच है, तो इसीलिए हम बड़ी बड़ी प्लेट डाल रहे हैं। ये देखिए, अगर आपके पास कपड़ा कम है तो आप इसमें जॉइंट भी लगा सकती हैं इसकी लंबाई बढ़ाने के लिए, जैसे हमने भी इसमें करीबन पाँच छः इंच का कपड़ा जोड़ा है। और तो यहाँ से हम देखिए किस तरीके से डाल रहे हैं। और ये डबल वाली जो sleeves हैं ये ब्लाउज़ में बहुत अच्छी लगती हैं और कुर्ती में भी, हर किसी में ये बहुत ही कंफर्ट रहती हैं और बहुत अच्छी लगती हैं बनने के बाद में। लेकिन जब भी इन्हें बनाई थोड़ी शॉर्ट ही बनाई, मतलब जैसे मैंने इस बाजू की जो लंबाई है वो बारह इंच रखी है। अगर हम इसे बड़ा रख लेंगे तो हमारी जो ये फ्रिल है वो नीचे तक आएंगी तो वो थोड़ी अच्छी नहीं लगेंगी। इसीलिए जब भी आप बाजू कटिंग करें उसे बारह से तेरह इंच लास्ट है, बस उससे ज़्यादा ना लें। तो आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से डाल रही हूँ। और जो एक्स्ट्रा हमारा बचेगा थोड़ा बहुत उसे हम कटिंग कर देंगे। सवा इंच हमने वहाँ से छोड़ा था, सवा इंच हमें इधर से छोड़ना है क्योंकि इतना हमारा फिटिंग में दबेगा। खाली ज़रूर छोड़ें वरना हम फिटिंग करेंगे तो हमें दिक्कत आएगी फ्रिल के ऊपर सिलाई लगाने में। तो ये एक्स्ट्रा पट्टी है जो उसको हम यहाँ से कट कर देंगे। ये देखिए हमने ये एक लगा दी है। अब इसको सीधा कर लेते हैं। अभी हम क्या करेंगे कि यहाँ से एक सिलाई हम इसके ऊपर से लगा देंगे और फिर जो sleeves ल, दूसरी फ्रिल लगेगी उसके लिए निशान लगाएंगे। तो हम यहाँ पे दो दो इंच पे निशान लगाएंगे। ये देखिए दो दो इंच पे हम पूरी sleeves में निशान लगा देंगे।
और फिर हम इस निशान को सीधा कर देंगे इस तरीके से, ऐसे सीधा कर देंगे। इस निशान को आप अगर आप थोड़ा सा गैप दे के लगाना चाहती हो तो जहां हमने दो इंच लिया है वहां से आप ढाई या तीन इंच भी ले सकती हैं, लेकिन मैंने ज़्यादा गैप नहीं दिया है। मेरी दूसरी फ्रिल इसी फ्रिल के ऊपर ही आएगी। अगर आप थोड़ा सा गैप दे के लगाना चाहती हैं तो हमने बता दिया है तीन से लेके ढाई इंच तक गैप दे सकती हैं। अब दूसरी साइड भी सवा इंच छोड़ेंगे और उसी लाइन के ऊपर दो दो इंच की प्लेट डालनी है। सेम हमारी इस पट्टी की लंबाई भी तीस इंची है। अगर आपके पास कपड़ा कम है लंबाई में तो आप इस जगह पे पतली पतली प्लेट डाल सकती हैं, या फिर मशीन से जो हम कच्ची सिलाई लगा के प्लेट खींच के डालते हैं, मतलब छोटी छोटी जो चुन्नटें बनती हैं, उस तरीके से भी डाल सकते हैं अगर आपके पास कपड़ा कम है तो। और जो मैंने ये कपड़े से मत बनाई है मैंने, तो अगर आप इसे नेट से बनाएंगी तो और भी अच्छा लुक आएगा इसका। और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको हमारे चैनल पे अब बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस मिलेंगी। बस आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कीजिएगा, ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो यहाँ से देखिए हम किस तरीके से कर रहे हैं इसको। आपको सेम ऐसे ही करना है, बस प्लेट को उठाना है और ऐसे रखना है और सिलाई लगा देनी है। और याद रखें कि जो हमारी ये लाइन बनाई है हमने, उसी लाइन के ऊपर हमें चलना है, वरना प्लेट ये हमारी जो फ्रिल है वो टेढ़ी हो जाएगी, मतलब कहीं से ऊंची कहीं से नीची। तो इसीलिए निशान ज़रूर लगा लें। अब यहाँ से भी जो एक्स्ट्रा बची है उसको कट कर देते हैं। तो देखिए हमने ये दोनों डाल दी हैं। अब हम क्या करेंगे, एक एक सिलाई इनके ऊपर से लगा लेंगे या फिर ऐसे भी रख सकती हैं आप। ये देखिए ऐसे लगा लेंगे तो इससे क्या होगा कि जो कपड़ा है वो अच्छे नीचे से दब जाएगा। और फिर इसे हम किसी भी बाजू वगैरह में लगा लेंगे। हम एक फ़ोटो लगा देंगे इसका बनने के बाद में किस तरीके से लुक आया है। तो दूसरी ऊपर भी ऐसे ही लगा लेंगे। तो देखिए बाजू बन के तैयार है। हमें उम्मीद है कि आपको हमारा आज का वीडियो अच्छा लगेगा। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ऑन कीजिएगा, ताकि जब भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो खुलने के बाद में और भी अच्छा लुक आ रहा है इसका, और पहन के हल्का सा लुक दिखाते हैं। बाकी हमने इसका फ़ोटो लगा देंगे हम किस तरीके से। तो देखिए इस तरीके से घेरे में आएगी। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।